नमस्कार दोस्तों, धान की सीधी बिजाई को सरकार प्रमोट कर रही है और सरकार का कहना है कि ये किसानों के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी है। मेरे साथ हैं डॉक्टर ओपी लटवाल जी, ये रिटायर्ड है रिसर्च rice सेंटर कोल से और इन्हें काफ़ी लंबा अनुभव है धान के क्षेत्र में। डॉक्टर ओपी लटवाल जी आपको सीधी बिजाई के टेक्निकल तरीके बताएंगे, लाभ भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले किसानों का सवाल ये आता है कि हम सीधी बिजाई करते हैं तो खरपतवार कंट्रोल नहीं होता। इसी कड़ी में आज आपको कुछ ऐसी वैरायटी बताएंगे डॉक्टर ओपी लटवाल जी जो पूसा दिल्ली द्वारा विकसित की गई है और जिनमें खरपतवार की प्रॉब्लम का समाधान किया गया है। ये वैरायटी 1509 की तुलना में ही निकाली गई है और उतनी ही पैदावार देती है, लेकिन इन वैरायटी में खरपतवार कंट्रोल बहुत आसानी से हो जाता है। तो चलिए डॉक्टर साहब से जानते हैं कि खरपतवार कंट्रोल करना आसान कैसे है और पूसा ने ऐसा क्या किया कि खरपतवार कंट्रोल हो जाता है इन वैरायटी में।
Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
डॉक्टर साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
ये कौन सी वैरायटी है 1509 की तुलना में जिनमें खरपतवार कंट्रोल सीधी बिजाई करें तो बहुत आसानी से हो जाता है? जी,
धान की सीधी बिजाई में जो किसानों द्वारा अपनाना जाना चाहिए, उसमें सबसे बड़ी जो समस्या किसान जो वैज्ञानिकों के सामने रखता है वो खरपतवार की करता है। तो खरपतवार में खरपतवार नाशक इतने हैं वो धान की सीधी बिजाई में प्रयोग करके खरपतवारों पर नियंत्रण कर सकते हैं। लेकिन पिछले समय में अभी पूसा ने एक बड़ी सफलता हासिल की इसमें कि खरपतवार नाशियों के सहनशील किस्म निकाली जाए, ताकि उसमें जब खरपतवार नाशक डालें तो उस किस्म के ऊपर कोई उस खरपतवार नाशक का असर ना आए। वो पूसा ने दो किस्में निकाली, एक तो पूसा बासमती उन्नीस सौ पचासी, एक पूसा बासमती उन्नीस सौ उनासी। ये किस्में हर सेंटर पर जो है ना टेस्ट हुई। इसमें जो दवाई पूसा ने कही कि अगर इसमें इमेजा थाइपर डालते हैं तो सारे खरपतवार एक साथ नियंत्रण हो जाते हैं और जो पिछले साल का भी धान जमता है, जिसको किसानी भाषा में चोबा बोलते हैं, वो चोबा भी नियंत्रण हो जाता है। तो ये एक बड़ी सफलता है। और इसमें किसान भाई अगर इस खरपतवार नाशक समस्या के डर के मारे अगर धान की सीधी बिजाई पर नहीं आ रहे थे तो एक सफलता मिली। आप इसको अपनाकर धान की सीधी बिजाई में खरपतवार नियंत्रण कर सकते हैं।
ये जो धान की फसल है ये कौन सी वही है? ये
ये आज हम करनाल डिस्ट्रिक्ट में खेड़ी सरफाली में खड़े हैं। यहाँ पर एक प्रदर्शन प्लाट लगा हुआ है। इसके अंदर पूसा बासमती उन्नीस सौ पचासी किस्म बताई गई है, जो एक किसी संस्थान ने लगवाई है। तो इसके अंदर अगर फसल के अंदर देखें तो इस समय हमें इसके अंदर कोई घास नहीं दिखाई दे रहा। और फसल के ऊपर अगर घास की दवाई का असर देखें तो इतनी साफ सुथरे जो इसके अंदर दाने बढ़ने की अवस्था में फसल है। और ये पूसा उन्नीस सौ पिचासी किस्म बताई गई है। तो इस किस्म में मैं जब नीचे हम खेत के अंदर घुस के देखते हैं ना तो मेरे को इसमें कोई घास दिखाई देता, ना इसमें कोई असर दिखाई देता। और धान की फसल इतनी बढ़िया खड़ी है कि जिसका कोई जवाब नहीं है। बहुत अच्छा असर जिसने भी ये डेमोन्स्ट्रेशन लगवाया है, बहुत अच्छा लग रहा है मेरे को।
I
पूसा द्वारा विकसित की गई धान की नई किस्म उन्नीस पिचासी को नूजीवीडू सीड्स गोल्ड स्टार HT के नाम से किसानों तक पहुंचा रहा है। तो चलिए उन किसानों से मिलते हैं जिन्होंने गोल्ड स्टार HT उन्नीस पिचासी किस्म को अपने खेत में लगाया और फिर क्या रिजल्ट आया।
मेरा नाम लखविंदर सिंह, मैं गांव खेड़ी शरफली, जिला करनाल, असंध से रहने वाला हूं। आप देख ही रहे होंगे कि इस बार मैंने अपने 15 एकड़ में गोल्ड स्टार पूसा बासमती 1985 लगा रखी है जी, और सीधी डायरेक्ट डीएसआर तरीके से डायरेक्ट सीडिंग rice लगा रखी है। पहले मैं भी डर रहा था कि क्या मैंने कर दिया, ये वो है, लेकिन किसान कहते थे इसमें खरपतवार बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, लेकिन मैंने उसमें जो अमेजा थाइपर, मैंने उसका स्प्रे एक ही स्प्रे किया था, उसमें आपके सामने खड़ी है फसल मेरी, देखो कैसी फसल, इसमें एक भी आपको पेड़ पेड़ पेड़ा उसका खरपतवार का नहीं दिखाई दे। तो मैं तो इससे बहुत संतुष्ट हूँ। पहले डर रहा थे, लेकिन अब आसपास के पड़ोसी पड़ोसी भी कह रहे हैं कि ठीक बढ़िया तरीके से आपकी फसल है, ये है वो है, हाँ? तो इसलिए मैं तो इससे संतुष्ट हूँ। और आगे इसका जो है मार्केट में जैसे दूसरी तीन हज़ार रुपये क्विंटल जाएगी, ये उससे दो सौ रुपये क्विंटल फालतू जाएगी, क्योंकि इसमें दानों में चमक है, सब कुछ है।
तो और क्या फ़ायदा हुआ फिर इससे आपको?
इससे इससे फ़ायदा ही फ़ायदा है जी। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये है टाइम पीरियड का। टाइम पीरियड का मतलब ये है कि जैसे हम किसान सारा दिन खेत में, उस खेत में नक्का लगा दिया, इसमें इधर लगाना है, अब उधर लगाना है, वो टाइम पीरियड बच गया। दो किले में नक्का लगा दिया, अपना ठीक है, पानी चलता रहा। चौथे पाँचवें दिन इसमें पानी लगाना पड़ता है, ये नहीं डेली पानी नहीं देना पड़ता इस खेत में। सबसे आसानी तो ये हुई। और दूसरा ये, जैसे हम लेबर लेबर की चिंता थी, जैसे हम पहले रोपाई करते थे उसमें हमारे को लेबर चाहिए थी, कद्दू कर दिया उसमें दो दो तीन तीन दिन चार सौ दिन लेबर नहीं थी आती, कद्दू बैठ जाता था, उसमें दिक्कत आती थी, फिर फिर दोबारा कद्दू करना पड़ता था। तो इसमें यह कि एक बार हमने रोपाई कर दी तो लेबर की समस्या खत्म हो गई, कद्दू का खर्चा बच गया। इसमें सिर्फ पाँच लीटर तेल एक किले में लगता है। खेत जब हम रोपाई करते हैं, जैसे हम वो करते हैं, बिजाई करते हैं, पाँच लीटर तेल में भरा सारा कुछ हो जाता है। पैदावार बराबर आप देख ही रहे हैं। जैसे ही मेरे पड़ोस में अभी पीछे ही ये पंद्रह सौ नौ की वैरायटी जो थी, वो जो रोपाई की हुई थी, उन्होंने कटाई करवाई तो उनका मैंने उनसे पूछा, मैं कितना वजन निकला, क्या झाड़ निकला है, वो कहने लगे हमारा बीस इक्कीस क्विंटल निकला है, इससे फालतू नहीं निकल। लेकिन जो ये है हमारी, इसका मैक्सिमम सताईस क्विंटल झाड़ निकल रहा है और रेट में भी दो सौ रुपये रेट में फ़र्क है, तो फिर इसमें फ़ायदा हमारे को। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके लिए सरकार की तरफ से एक एकड़ के लिए चार हज़ार रुपये प्रति एकड़ सरकार दे रही है किसानों को प्रोत्साहन करने के लिए आप ये खेती करो। मैं तो किसानों से यही कहूँगा कि आप ज़्यादा ज़्यादा नहीं तो आप जैसे आप दस एकड़ लगा रहे हो, आप पाँच एकड़ ये वाली करके देखो, आगे से आपको फ़ायदा दिखे तो आप आगे से सारी यही करो। लेकिन मैंने तो इस बार सारी की सारी पंद्रह के पंद्रह एकड़ यही करी की हुई थी, सीधी बिजाई जी।
मेरा नाम जोगा सिंह है, गांव खेड़ी शरफली है, तहसील असंध, जिला करनाल, स्टेट हरियाणा है जी। ये मैंने गोल्ड गोल्ड स्टार HT बीज लगाया हुआ है, तो ये आपके सामने ही है। इसकी पैदावार दूसरी धान से पैदावार अच्छी है। सीधी बिजाई में जो खरपतवार आते हैं उसके लिए अमेजा था, फिर दवाई का स्प्रे किया है, एक ही स्प्रे किया है, बहुत अच्छा रिजल्ट है। कोई भी इसके अंदर खरपतवार उसके बाद कोई पैदा नहीं हुआ।
जो सीधी बिजाई से जो डर रहे थे वो अब डर निकल गया।
बिल्कुल डर निकल गया, मेरा डर निकल गया, मेरे पड़ोसियों का डर निकल गया। जो मेरे पड़ोसी हैं पहले कह रहे थे ये आपने क्या किया, वो कह रहे हैं कि हम भी कम दस दस पंद्रह पंद्रह किले लगाएंगे। सबसे मेन बात है ये पाँच सात दिन पहले आ जाती है, दूसरे धान से पाँच सात दिन पहले आ जाती है। सीधे बिजाई में पानी की बचत है, लेबर की बचत है, खरपतवार की जो है वो समस्या ख़त्म है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है।
चलिए अब मिलते हैं नूजीवीडू सीड्स के प्रतिनिधि से और जानते हैं कि गोल्ड स्टार HT 1985 में खरपतवार कैसे कंट्रोल होते हैं।
नमस्कार, ये आज हम धान के खेत पे खड़े हैं जो सीधी बिजाई की हुई है हमने। ये पूसा आईसीआर ने डेवलप की हुई वैरायटी है जो गोल्ड स्टार के नाम से है। अब से पहले हमारे को फेस करना पड़ता था धान में सीधी बिजाई में खरपतवारों के। खरपतवार बहुत ज़्यादा रहते थे तो हमें सीधी बिजाई में अच्छा, अ, नहीं मिल पा रहा था। तो अब देखने में नज़र आ रहा है जैसे ये पूसा की वैरायटी है गोल्ड स्टार HT 1985, इसमें देखने को आया है जैसे हमने, अ, सीड डाल दिया खेत में, डालने के बाद में हमें एक से सवा लीटर डेढ़ लीटर करीब पेंडी का स्प्रे करना है और पेंडी करने के बाद में करीब करीब 50 से 60% हमारा खरपतवार रुक जाता है, जर्मिनेशन नहीं हो पाता। और फिर उसके बाद में इमीजा थाइपर का हम प्रयोग कर सकते हैं 500 एम एल का 200 लीटर पानी के साथ घोल बना के, और कट नोजल से करना है। करीब करीब उसमें हमारे जितने भी खरपतवार हैं सारे उसमें नष्ट हो जाते हैं, हमें सेकंड एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ती। और वो आज आपको देखने में नजर आ रहा होगा, ये हम खेत पे ही खड़े हैं, सीधे खेत पे खड़े हैं। हमारी फसल करीब करीब पक्के तैयार हो गई है, जो आज करीब करीब 115 दिन की हमारी फसल हो रखी है और ये हार्वेस्ट के लिए तैयार है। तो किसान भाइयों, अगर हम सीधी बिजाई धान की करते हैं तो हमें इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा है। इसमें हम लेबर की बचत कर सकते हैं अच्छे से, इसमें हमें पडलिंग की जरूरत नहीं पड़ती और इसमें समय की बचत है और इसमें हमें गवर्नमेंट से भी 4000 का इंसेंटिव हमें मिलता है और इसमें पानी की करीब करीब हमें, अ, 30 से 35% पानी का भी इसमें बचत मिलता है।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।